नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी तक इकाई एक और इकाई दो चल रहा था, इकाई दो समाप्त हो चुका है। अब हम लोग बात करेंगे इकाई तीन, हिंदी साहित्य में इकाई तीन की बात करेंगे। जो नया पाठ्यक्रम आपका है उसमें इकाई तीन में है साहित्य शास्त्र। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग कि इकाई तीन साहित्य शास्त्र में आपके पाठ्यक्रम में कौन-कौन से टॉपिक हैं। देखिए, जब तक आपको टॉपिक नहीं पता होगा, आपको पूरा आपका सिलेबस नहीं पता होगा, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। <clears throat> तो सबसे पहले तो आप अपना पाठ्यक्रम जानें कि आपके पाठ्यक्रम में है क्या-क्या चीज़ें, तभी तो जो लेक्चर आपको मिलते रहेंगे तभी तो आपको पता चल पाएगा कि हमने कितना आपको पढ़ा दिया, कौन-कौन सा टॉपिक आपका हो चुका है और अभी कौन सा बाकी है। इसलिए हर इकाई से पहले आपको हम पाठ्यक्रम की बात कर, बताते हैं, पाठ्यक्रम के बारे में बताते हैं, ताकि आप अपने पाठ्यक्रम से अवगत हो सकें। जो हमारे ऑनलाइन मेंबर हैं, जिन लोगों ने ऑनलाइन में एडमिशन लिया है, उनको मैंने इकाई दो का पीडीएफ भी आज भेज दिया है। इकाई तीन का पीडीएफ आपको कल मिलेगा और इकाई तीन का वीडियो भी आपको कल से मिलना प्रारंभ हो जाएगा। जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो अगर ऑनलाइन एडमिशन लेना चाहते हैं तो जो दिया गया नंबर है, ये नीचे दोनों नंबर दिए गए हैं, इन दोनों नंबर पर किसी पर भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या आप कॉल करके बात कर सकते हैं। कॉल करने के लिए आपके पास ये नंबर होगा अस्सी बावन अट्ठावन चार डबल जीरो चार, जबकि व्हाट्सएप आप दोनों पर कर सकते हैं। तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि क्या फीस है, क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी। चलिए हम लोग देखते हैं, पाठ्यक्रम की बात करते हैं। और एक चीज़ और जान लीजिए, इकाई दो में, इकाई दो में जो गद्य विधाएं हैं इसके बारे में मैं आपको बता दूं। जो हमारे पेड मेंबर हैं इसमें हिंदी उपन्यास, हिंदी कहानी, नाटक, निबंध, आलोचना, ये जो गद्य विधाएं हैं, इन गद्य विधाओं की बात हम लोग आगे की इकाई में, जैसे जब हम लोग उपन्यास वाली इकाई में आएंगे तब एक लेक्चर आपका होगा हिंदी उपन्यास का विकास, तो आपके समझ में ज्यादा आएगा। ऐसे जब हिंदी कहानी की इकाई की बात करेंगे, कहानी वाली इकाई में आएंगे हम लोग तो हिंदी में, तो वहां पर हम लोग बात कर लेंगे कहानी का विकास। ऐसे जब नाटक की बात करेंगे तो एक लेक्चर वहां हो जाएगा हिंदी नाटक का विकास। ऐसे निबंध की, निबंध वाली इकाई में जब हम लोग आएंगे तो हिंदी निबंध का विकास, तो आपके समझ में ज्यादा आ जाएगा वो इकाई। इसलिए इकाई दो में जो गद्य विधाएं हैं उनको अभी छोड़ दिया गया है कि आगे की इकाई में इसको कवर किया जाएगा। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन में ना रहें कि यह आपका कवर नहीं हुआ है, इसीलिए मैंने कहा कि ये चीज भी आपको बता देते हैं। आइए देखते हैं इकाई तीन। ये इकाई तीन है।
साहित्य शास्त्र, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, आपके पाठ्यक्रम में क्या-क्या है, एक बार आइए देखते हैं। सबसे पहले काव्य के लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, उसके बाद प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांत जैसे रस, अलंकार, रीति, ध्वनि, वक्रोक्ति, औचित्य। ध्यान रखना, इनसे मिलाने वाले भी प्रश्न पूछे जाते हैं, मिलान करने वाले प्रश्न भी आते हैं। या इसके अलावा इसके जो आचार्य हैं, जैसे अलंकार संप्रदाय के आचार्य कौन-कौन से हैं, जैसे आचार्य भामह, आचार्य दंडी, आचार्य उद्भट, आचार्य रुद्रट, इनको क्रम से पूछ लिया जाता है। जैसे आचार्य भामह छठी शताब्दी के हैं, आचार्य दंडी सातवीं शताब्दी के हैं, आचार्य उद्भट आठवीं शताब्दी के हैं, आचार्य रुद्रट नवीं शताब्दी के हैं। तो ऐसे मिलाने वाले प्रश्न यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। या किस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, जैसे रीति संप्रदाय आचार्य वामन है, वक्रोक्त संप्रदाय आचार्य कुंतक है, इन्होंने क्या कहा है, तो ऐसे भी पूछ लिया जाता है, तो इसकी बात करेंगे। ऐसे रस निष्पत्ति और साधारणीकरण, ये भी आपके पाठ्यक्रम में है। फिर शब्द शक्ति, काव्य गुण, काव्य दोष, इसके बाद यहां पर आता है सिद्धांत। प्लेटो के सिद्धांत से प्रश्न पूछे जाते हैं, अरस्तु के सिद्धांत से पूछे जाते हैं, वर्ड्सवर्थ का काव्य भाषा सिद्धांत क्या है, कॉलरिज का कल्पना और फैंटेसी क्या है, T S Eliot, T S Eliot के बारे में अभी पिछले परीक्षा में भी पूछा गया है। टी एस इलियट का निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत और परंपरा की अवधारणा क्या है, इसके बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। आई ए रिचर्ड, इनका भी सिद्धांत, इनका कौन-कौन सा सिद्धांत है, तो मूल्य सिद्धांत, संप्रेषण सिद्धांत, काव्य भाषा सिद्धांत। और इसी के साथ आप देखेंगे यहां पर रूसी रूपवाद, नई रूसी रूपवाद और साथ ही में नई समीक्षा, मिथक, फंतासी, कल्पना, प्रतीक और बिंब। तो यह आपके पाठ्यक्रम में है। पाठ्यक्रम को बहुत अच्छे से आप देख लें और पाठ्यक्रम के बारे में समझ लें, क्योंकि जब तक आपको आपके पाठ्यक्रम का समझ नहीं होगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो ये भी चीज आपको ध्यान रखना है। जैसे औचित्य संप्रदाय, जब यहाँ संप्रदाय की बात होगी, औचित्य संप्रदाय की हम लोग बात करेंगे। जैसे यहाँ पर आपके पाठ्यक्रम में दिया गया औचित्य संप्रदाय, तो औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, तो आप देखेंगे क्षेमेंद्र की बात करेंगे हम लोग, ग्यारहवीं शताब्दी का मध्यकाल होगा। ऐसे रस संप्रदाय की बात करेंगे तो रस संप्रदाय में आप देखेंगे इसके आचार्य भरत मुनि हैं। अलंकार संप्रदाय की बात करेंगे, मैंने आपको बताया ही है, आचार्य भामह, दंडी, उद्भट, रुद्रट। ऐसे रीति संप्रदाय की बात करेंगे, आचार्य वामन की बात करेंगे हम लोग। ध्वनि और वक्रोक्ति के बारे में भी मैंने आपको बताया कि ध्वनि में आनंदवर्धन होंगे, वक्रोक्ति में आचार्य कुंतक होंगे। तो इस तरीके से इनके जो प्रमुख आचार्य हैं, जो प्रवर्तक हैं, उनके बारे में जानना आपको बहुत ही जरूरी है। रही बात काव्य लक्षण की, यहाँ जो आप देख रहे हैं काव्य लक्षण की जो हमने बात की है, काव्य लक्षण को अलग अलग आचार्यों ने अलग अलग तरीके से प्रतिपादित किया। जैसे अगर हम लोग आचार्य भामह की बात करें तो शब्दार्थो सहितो काव्यम इन्होंने कहा, वहीं रुद्रट ने ननु शब्दार्थो काव्यम कहा, वहीं दंडी ने शरीरम तोदिष्टार्थ व्यच्छन्न पदावली कहा, आनंदवर्धन ने शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम कहा। तो इस तरीके से आचार्य विश्वनाथ ने वाक्यम रसात्मक काव्यम कहा। तो इस तरीके से अलग अलग आचार्यों ने अलग अलग तरीके से काव्य लक्षण को प्रस्तुत किया है। काव्य शास्त्र के प्रमुख ग्रंथ कौन से होंगे ये भी आपको जानना जरूरी है। उसी के साथ काव्य के भेद की भी बात हम लोग करेंगे कि दृश्य काव्य कौन सा होगा, श्रव्य काव्य कौन सा होगा, प्रबंध काव्य क्या है, मुक्तक काव्य क्या है, गद्य काव्य क्या है, चंपू काव्य क्या है। तो देखिए, जब आपको पाठ्यक्रम की जानकारी होती है तभी आप इन चीजों को लेकर आगे बढ़ सकते हैं। जहां तक काव्य के गुण की अगर हम लोग बात करें तो गुण में आप देखेंगे तीन प्रमुख गुण होंगे, ओज, माधुर्य और प्रसाद। अब ओज क्या है, इसकी पहचान हमको कैसे करनी है, माधुर्य गुण का पहचान हमको कैसे करना है, प्रसाद गुण का पहचान हमको करना, कैसे करना है। तो ये सारी चीजें आपको लेकर आगे बढ़ना है। और ऐसे यहाँ पर जो प्रमुख सिद्धांत दिए गए प्लेटो, अरस्तु, Wordsworth, Coleridge, T S Eliot, I A Richard, तो इनके भी बात हमको करना है। तो इस तरीके से ये पूरा आपका पाठ्यक्रम है और इस पाठ्यक्रम को आप जरूर देखते चलिएगा और हम एक एक टॉपिक को लेकर, एक एक चीज को लेकर आगे बढ़ाते रहेंगे। जहां बात हम लोग रस की करेंगे, ध्यान रखना प्रमुख रस जैसे है उनके अस्थायी भाव कौन से पूछा जाता है, आपको हर जगह नहीं मिलेगा। जैसे श्रृंगार रस, इसका अस्थायी भाव तो आपको पता है, ठीक है, अस्थायी भाव क्या है, रति है, लेकिन इसका वर्ण कौन सा, रंग कौन सा है, तो श्याम रंग है। इसके देवता कौन है, विष्णु। ऐसे हास्य रस, हास का हंसी है, रंग श्वेत है, देवता प्रमथ है। करुण रस का स्थायी भाव शोक है, वर्ण कपोत है और देवता कौन है, यमराज है। ऐसे रौद्र रस की अगर बात करें तो क्रोध, रंग उसका लाल होगा और देवता रुद्र होंगे। ऐसे वीर रस की बात करेंगे तो स्थायी भाव उत्साह होगा, रंग गौर होगा और देवता इंद्र होंगे।
तो इस तरीके से सारे रसों की बात करेंगे हम लोग। उनके सात्विक भाव कितने होते हैं, किस सात्विक भाव का क्या अर्थ होता है कभी कभी पूछ लिया जाता है। तो ये पूरा जब पाठ्यक्रम आपको पता होगा, तभी तो आपको पता चल पाएगा कि क्या क्या आपको पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। तो आप सभी लोग पाठ्यक्रम को अगर नहीं है आपके पास तो डाउनलोड कर लें और पाठ्यक्रम को देखते चलें और हम एक एक टॉपिक लेके चलते रहेंगे। और जहाँ तक है, दस दिन के अंदर आपका ये पाठ्यक्रम पूरा हो जाएगा, यानी इकाई तीन दस दिन के अंदर अंदर समाप्त हो जाएगा प्रश्नोत्तरी के साथ। तो जो हमारे नए व्यूवर्स हैं, वो अगर हमारे क्लास में आना चाहते हैं, ऑनलाइन में जुड़ना चाहते हैं, जुड़ सकते हैं, प्रश्नोत्तरी में जुड़ सकते हैं, या प्रथम प्रश्न पत्र भी उपलब्ध है उसमें जुड़ सकते हैं। और आप लोग आगे बढ़िए, मेहनत करिए, और हम ऐसे ही प्रश्नोत्तरी आपको यूट्यूब पर देते रहेंगे, आप देखते रहिए। और ऑनलाइन में जो जुड़ना चाहते हैं वो ऑनलाइन में जुड़े, पूरी क्लास करें, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग मेहनत करिए, सफल होइए। तो हम लोग फिर मिलेंगे कल इकाई तीन में। पेड वीडियो जो होगा वो लेक्चर आपका होगा कल उनतीस, कल उनतीसवां लेक्चर होगा और हम लोग उसी में मिलेंगे, बात करेंगे इकाई तीन साहित्य शास्त्र की।